croatia work permit पर जाकर क्या हम दूसरे देशों में आगे जा सकते हैं शेंगेन जोन के, जैसे Germany, Belgium, France, Spain, Portugal, Italy और भी जो शेंगेन जोन के जो देश हैं, क्या work permit पे जाकर हम बिल्कुल ही जेन्युइन तरीके से आगे ट्रैवल कर सकते हैं? और एक croatia के अंदर सबसे ज़्यादा salary आज की डेट में किस फील्ड के अंदर है, किस कैटेगरी में है, तो ये सारी इंफॉर्मेशन आज हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। तो कैसे हो दोस्तों आप सब, उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि croatia जब हम work permit पे जाते हैं तो बहुत सारे लोगों का ये मानना है और बहुत सारे लोगों को ऐसे लगता है कि जब हम croatia जाएंगे work permit पर तो हम शायद आगे Germany, Belgium, France, Spain, Portugal, Italy, शायद साथ ही साथ हम जो यहाँ से वीज़ा लग के जाता है हमारे इंडिया से, तो उसी वीज़े के ऊपर work permit के हम दूसरे देशों पे आगे जेन्युइन तरीके से जा सकते हैं। तो ये काफ़ी लोगों की सोच है, क्या ये सही है और क्या गलत है। तो सबसे पहले दोस्तों ये बात मैं आपको बताता हूं कि जब हम हमारे देश से work permit का वीज़ा लेके जाते हैं तो कैटेगरी डी का वीज़ा होता है। ये वीज़ा सिर्फ टू सिर्फ croatia का ही होता है, पूरे शेंगेन जोन का वीज़ा नहीं होता, ये सिर्फ croatia का होता है work permit का। अगर हम टूरिस्ट visa apply करेंगे croatia के अंदर, शेंगेन जोन के अंदर, तो तब हमें शेंगेन वीज़ा मिलेगा। अगर हम work permit apply कर रहे हैं तो तब हमें ओनली croatia का ही work permit मिलेगा, जिसके अंदर कैटेगरी डी भी लिखा होता है हमारे work permit के ऊपर। तो हम दोस्तों कब तक आगे नहीं जा सकते इस work permit के ऊपर। मान लो वीजा आपका 45 डे का आता है तो इसके ऊपर हम croatia के अंदर चले जाते हैं और croatia से अंदर शायद अगर हम सोचे किसी दूसरे देश के अंदर ट्रैवल करना चाहें, इस वीजे पे नहीं, जब तक आपको टीआरसी नहीं मिल जाती। जब आपको टीआरसी वहां की एक महीने के अंदर मान लो आपको या 21 डे आफ्टर आपको मिल जाती है, इक्कीस दिन बाद आपको मिल जाती है, वन मंथ आफ्टर एक महीने के बाद मिल जाती है, एक महीने के अंदर मिल ही जाती है, नॉर्मल सी जो वहां का टाइम पीरियड है, तो उस टीआरसी के बिहेव पे फिर आप जेन्युइन तरीके पर आप जो शेंगेन जोन के Germany, Belgium, France, Spain, Portugal, Italy, जो भी शेंगेन जोन के और देश हैं, ट्वेंटी नाइन टू थर्टी देश के राउंड में अब तो हो गए हैं, तो आप उन देशों के अंदर जा सकते हैं। लेकिन जब तक आपको टीआरसी नहीं मिल जाती तो जो croatia का आपका work permit visa होता है इस पर आप जेन्युइन तरीके से आगे ट्रैवल नहीं कर सकते। ये तो सिर्फ टू सिर्फ आपका croatia का ही होता है।
बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं कि जाते ही कहीं और आगे यानी कि मूव होने की सोचते हैं तो कई बार वो पकड़े जाते हैं, उनके ऊपर जुर्माना लगता है, फाइन लगता है, तो चले तो जाते हैं। चलो अब शेंगेन जोन के अंदर croatia है ही, लेकिन इतनी ज़्यादा यानी कि सख्ताई नहीं है, इतनी ज़्यादा थोड़ी स्ट्रिक्टनेस नहीं है, लेकिन फिर भी चेकिंग जो है पॉइंटों पे वो तो है ही है। लेकिन जो नॉर्मल जेन्युइन तरीका है दोस्तों वो आप टीआरसी पे जा सकते हैं। काफ़ी बार ये बहुत सारे लोगों के मेरे पास कमेंट्स आते थे तो इस चीज़ का मैंने जवाब आपको दे ही दिया है। अब बात करते हैं croatia के अंदर आज की डेट में सबसे ज़्यादा salary किस फील्ड में है। तो दोस्तों croatia के अंदर वैसे तो जो कुक शेफ हैं, जो ट्रेड हैं जैसे मैसन, प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन है, उनकी भी salary आज की डेट में अच्छी है, वन थाउजेंड यूरो और one one thousand two hundred euro यानी कि बारह सौ यूरो के आसपास भी वो लोग आराम से निकाल रहे हैं। लेकिन जो नॉर्मली बेसिक सी जो salary है वो सात सौ आठ सौ यूरो से स्टार्ट होती है croatia के अंदर। लेकिन जो सबसे ज़्यादा salary निकालते हैं वो निकालते हैं दोस्तों होम डिलीवरी के अंदर। जो हमारे भाई वहाँ पे होम डिलीवरी की जॉब करते हैं croatia के अंदर, वो 1500 यूरो, 1600 यूरो, 1700, 1800 यूरो तक भी निकाल लेते हैं। लेकिन ये सीजन में जब गर्मियों का सीजन होता है तब, क्योंकि ठंड के अंदर दोस्तों ठंड बहुत ज़्यादा होती है, माइनस के अंदर टेम्परेचर होता है croatia के अंदर, स्नो पड़ती है, बर्फ़ पड़ती है, तो बहुत ही ज़्यादा ठंड होने के कारण होम डिलीवरी तो काम आता ही है, लेकिन इतना काम नहीं कर पाते क्योंकि सड़कों के ऊपर साइकिल जो एक्टिवा टाइप होती हैं, जो और भी जो यानी कि इतनी ज़्यादा स्पीड से इतनी ज़्यादा वो सिस्टम में इतनी ज़्यादा काम नहीं निकाल पाते, इतनी ज़्यादा होम डिलीवरी नहीं दे पाते जितनी वो गर्मियों के अंदर दे पाते हैं। तो गर्मियों के अंदर इनका अच्छा सीजन होता है और सर्दियों के अंदर इनका काम काफ़ी कम हो जाता है। तो जो बेसिक सी salary देखी जाए गर्मियों के अंदर जब इनका सीजन चलता है तो ये लोग 1500, 1800, दो दो हज़ार यूरो के आसपास भी चले जाते हैं, क्योंकि मेरी बहुत सारे लोगों से बातचीत होती रहती है। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको दो इन्फॉर्मेशन दी है कि croatia से आगे जेन्युइन तरीके से आप आगे ट्रैवल तभी कर पाएंगे जब आपके पास टीआरसी होगी। और सबसे ज़्यादा जो salary दोस्तों जो जब इनका सीजन होता है तो होम डिलीवरी के अंदर सबसे ज़्यादा पैसे निकलते हैं। तो दोस्तों आगे भी croatia से रिलेटेड और देशों से रिलेटेड भी आप जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। तो दोस्तों जो हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों लाइक और शेयर भी कर देना। धन्यवाद।